मैंने पिछली क्वीज में आप से एक सवाल पुछाता कि अमेरिका जो गुलाम था उसने इतनी ज़्यादा प्रगति के से कर ली कि वो विश्व की एक मात्र महासत्ता हो गया इसका काराण जानना जरूरी भी है और ये रिलेवेंट भी है क्योंकि आज हर राष्टा को प्रगति करनी है विकास ही आज का एक मात्र परमात्मा है विकास ही आज की प्रक्रति है विकास ही आज का धरम है बाकि तो कुछ है नहीं तो विकास करना है भारत को भी करना है तो अ अमेरिका ने अपना tolerance level बहुत बढ़ाया, आस्मान की उचायों तक बढ़ाया, अमेरिका ने अपना tolerance level, वहाँ पर आप Christ के खिलाप कुछ भी लिखकर किताब छाप सकते हैं, logical, हाँ पादरी चिलाएंगे, हाँ हूँ करेंगे, लेकिन कुछ फरक नहीं पड़ता हूँ, किसे भीगेगी, उस पर बेन करने की मांग नहीं होगी, और बेन भी नहीं होगी, यह जो tolerance है न अमेरिका का, इसी ने अमेरिका को अमेरिका बनाया, और tolerance इस हद तक है, क्योंको ऐसा भी नहीं है कि मनुश्य अमेरिका में पैदा होना चाहिए, ऐसा भी नहीं है, बहार से ज सबको अपनाया ये दो गुण ऐसे थे अमेरिका के जिसने उसे प्रगति के मार्क पे बिजवाया और ये दोनों गुण बेसिकली भारत की संस्क्रति के हैं यूगों से भारत की संस्क्रति के ये गुण हैं लेकिन होता ये है कि रह रह कर इस पर हमले होते हैं है न कभी जाती दिख दिया जाता है तो जातियों के हमले होते हैं कभी कुछ कभी कुछ तो यह जो टॉल्रेंस लेवल है उस पर हमले होते हैं और रह रहकर उसको कमजोर करने की कोशिश होती है अपनाने की हमारी संस्कृती है पूरे विश्वा से लोग भारत में आया और हमने अपनाया है ल कि अधी भारत को शिकर पे पोचाना है तो हमारा अपना गून है जिसे हमें पुनत अपनाना पड़ेगा जो अमेरिकान अपनाया है उम्मीदे ये सीधी बात आप लोग समझ गे होंगे Thank you very much समय तक वर्क्शॉप कंड़क्ट करने का रिकॉर्ड उन्ही के नामदर्ज है साथ ही उन्होंने मैं मन हूँ, मैं कृष्ण हूँ सब कुछ साइकॉलोजी है 101 सदा वहार कहानिया, आप और आपका आत्मा तथा तीन आसान स्टेप्स में जीवन को जीतों जैसी कई बेस्सेलिक किताबे भी लिखी है यही नहीं, भगवत गीता की साइकॉलोजी पर दीप त्रिवेदी द्वारा किये गए कार्रों के लिए उन्हें ऑनिररी डॉक्टरेट की उपादी भी प्रदान की गई है